देखो FRM का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो बहुत सिंपल है, ठीक है। तो तुम लोग सब अपने लैपटॉप में सबसे पहले GARP के वेबसाइट पे जाओ, ठीक है। GARP के वेबसाइट पे जाके, ये जो GARP का वेबसाइट है, अभी जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जुलाई 31 के पहले अगर हम लोग करेंगे तो हम लोग को बचत होगा, राइट। तो यहाँ पर आपको साइन इन में जाना है, ठीक है। साइन इन में जैसे अभी आपके पास में कोई भी अकाउंट क्रिएटेड नहीं है, तो सबसे पहले आप एक अपना अकाउंट क्रिएट कर लो, ठीक है। अकाउंट क्रिएट करने के टाइम पे अगर आप देखेंगे तो आपसे बहुत बेसिक डिटेल्स मांगेगा। ईमेल आईडी डालो, फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालो, ठीक है। एड्रेस, कंपनी का नाम ऑप्शनल है, एड्रेस वन में आप डाल दो, लोकेशन डाल दो, city state postal code phone number. Phone number में कंट्री कोड डालना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो रजिस्टर कर दो सबसे पहले, रजिस्टर कर दो सबसे पहले ये बेसिक डिटेल्स डाल के, ठीक है। रजिस्टर कर दो, फिर ईमेल ऑथेंटिकेशन होगा वो सब कर दो, समझा ना। सबसे पहले रजिस्टर कर दो। जैसे कि तुम लोग यहाँ पर देखिएगा GARP में FRM में तुम्हारा यहाँ पर register for FRM exam बोल के भी आता है, ठीक है। तो अब जैसे तुम्हारा यहाँ पर इंडिविजुअल डिटेल्स लेगा, अब जैसे यहाँ पर साइन इन आ रहा है ना, तो तुम लोग जब रजिस्टर आ, कर देगा, ठीक है, तो तुम लोग को ऑलरेडी साइंड इन आएगा, फिर जाके तुम FRM exam के लिए रजिस्टर कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ पर जैसे पार्ट वन, अभी तुम लोग को खाली पार्ट वन ही देना है, नवंबर नाइन से पंद्रह है, Early Registration है छह सौ डॉलर का, ठीक है। यहाँ पर तुमको बेसिक डिटेल डालना है, इंडिविजुअल में ईमेल डालना है, जैसे यहाँ पर मान लो मैं अपना डाल देता हूँ, ठीक है। अपना यहाँ पर ईमेल डाल दो, first name last name, exam selection, location, location तुमको इंडिया डालना है, ठीक है। एंड ये वाला कॉम्प्लीमेंट्री है, GARP का जो लर्निंग प्लेटफॉर्म है एंड जो ई बुक है ये कॉम्प्लीमेंट्री है। कुछ भी ऐड टू कार्ट मत करना, कुछ भी ऐड टू कार्ट मत करना, I agree. फिर यहाँ पर तुमसे बेसिक डिटेल्स मांगेगा, पेमेंट का टाइप मांगेगा, अब जैसे यहाँ पर आ, तुम्हारा एड्रेस वगैरह मांगेगा, ठीक है। फोन नंबर में हमेशा कंसिस्टेंट रहना, मेल आईडी में हमेशा कंसिस्टेंट रहना, ठीक है। आई कंफर्म, आई कंफर्म, ठीक है। अब देखो जैसे तुम्हारा यहाँ पर एनरोलमेंट फी आ गया चार सौ डॉलर का, पार्ट वन Early Registration आ गया छह सौ डॉलर का, तो टोटल तुम्हारा एक हजार डॉलर लगेगा, ठीक है।
तुम लोग रजिस्टर करके अकाउंट बनाया सबसे पहले? पूजा, गुंशा एंड यश, अकाउंट बना लिया? <clears throat>
ये सब बना है।
हाँ सर बना।
अकाउंट बना लिया ना? ठीक है। <clears throat> गुंशा एंड पूजा, गुंशा तुम्हारे कार्ड में कितना लिमिट है?
I think so two lakhs.
हाँ तो डॉलर का जो रेट है आज, जैसे जो हम लोग कर रहे हैं डॉलर का रेट, एक मिनट रुको मैं देख लेता हूँ एक बार। ओके, 83.52 चल रहा है, तो चार्जेस वगैरह लेके रफली वही आपका 85 अराउंड कटना चाहिए। अकाउंट बना लिया है ना? अकाउंट बनाने के बाद यश तुम्हारा तो मैं हेल्प कर दूंगा सेशन के बाद में। अकाउंट बनाने के बाद में तुम लोग को क्या करना है, आ, तुम लोग को यहाँ पर जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर जाके रजिस्टर फॉर FRM exam में क्लिक करना है, ठीक है। ये सारे डिटेल्स डालने हैं, ये सारे डिटेल्स डालने हैं, ठीक है। एंड बस आपको यहाँ पर पेमेंट करना है, बिलिंग डाल देना, कार्ड का नाम नंबर सब अच्छे से डालना। मोस्टली ओटीपी आता है या फिर नहीं भी आता है बहुत बार। क्रेडिट कार्ड डाल के आ, आपको बस खाली यहाँ पर पे एंड रजिस्टर में क्लिक करना है, तो आपका हो जाएगा। एंड फिर बेसिकली आपको आ, अपना आईडी वगैरह अपडेट करना पड़ता है, जो आपका जो पासपोर्ट डिटेल्स है वो सब आपको अपने प्रोफाइल में जाके अपडेट करना पड़ेगा, तो वो मैं आपको बता दूंगा। कोई भी दिक्कत होने से तुम लोग मेरे को बताना, ठीक है। बहुत सिंपल प्रोसेस है, कुछ ज्यादा है नहीं। जैसे इंडिया में तुम्हारा ड्राइविंग लाइसेंस अलाउड है और पासपोर्ट, तो मोस्टली पासपोर्ट ही यूज करना चाहिए। एंड इसके सेंटर्स भी बहुत सारे हैं, पियर्सन के सेंटर्स होते हैं, तो आपको सेंटर पे जाके एग्जाम देना पड़ता है।